राष्ट्रीय जनता दल के विधायक Sudhakar Singh हमारे साथ हैं।
करते कॉल हम
हम बात करेंगे। Upendra Kushwaha ने कहा है कि चौदह तारीख के बाद खरमास खत्म हो जाएगी, फिर निर्णय लिया जाएगा, क्योंकि यह महागठबंधन में रहते हुए मुख्यमंत्री के बारे में बयान देते हैं, जो कि Upendra Kushwaha और JDU के कुछ लोगों को अच्छा नहीं लग रहा है। सर, क्या लग रहा है चौदह तारीख के बाद क्या वो इंतज़ार कर रहे हैं?
मुझे लगता है कि पूरे सवाल में इंतज़ार का कोई शब्द नहीं है, इंतज़ार का कोई समय निर्धारण नहीं है, और किस कार्रवाई की बात कर रहे हैं हमको समझ से बाहर है। हम जिन मुद्दों पे सवाल कर रहे हैं उसका जवाब देने में लोगों का मुंह क्यों बंद है? मैंने एक ही सवाल किया कि बिहार में मंडी कानून होना चाहिए, धान गेहूं खरीद में मल्टीपल एजेंसी होना चाहिए। ये दो सवाल है, इसी का तो जवाब मांग रहे हैं हम लोग, आपके माध्यम से मांग रहे हैं। कैबिनेट में भी था तो मैंने बोला, विभाग में भी था तो मैंने लिखा, और अभी भी मैं आपके माध्यम से मांग कर रहा हूँ। इन सवालों का जवाब चाहिए ना। अब संदर्भों के आधार पे किसी शब्द की जो व्याख्या है वो अलग-अलग तरीके से हो सकते हैं, लोग करते रहते हैं, उसके आधार पे फिर कार्रवाई का क्या विषय बनता है।
आपको लगता है कि Upendra Kushwaha शायद उम्मीद है उनको कि आप पर कार्रवाई होगी और पुनः फिर से आप भारतीय जनता पार्टी को दामन थामेंगे? क्योंकि पत्रकारों को उन्होंने बार बार कहा है कि इंतज़ार कीजिए, उनके कहने से ऐसा लग रहा है कि कुछ।
मेरे मैं मैं उनके किसी बयान का जवाब इसलिए नहीं देना चाहता हूं कि वो मुखौटा हैं। कोई भी पॉलिटिकल पार्टी के मुखौटा लोग होते हैं, और मुखौटा क्या आरोप लगा रहे हैं उसका मैं क्यों जवाब दूं? अगर उनमें दम है तो मेरे सवाल का जवाब दें, मैं उनके सवाल का क्यों जवाब दूं?
अच्छा, एक सर बात है, मुख्यमंत्री Nitish Kumar का एक विवादित बयान है जो चर्चा में है, विपक्ष जो है उस पर हंसी उड़ा रहे हैं। उन्होंने भरी सभा में जनसंख्या नियंत्रण को लेकर के मर्दों को पर आरोप लगाया है कि यह दिन रात लगे रहते हैं तो फिर जनसंख्या नियंत्रण कैसे होगा, महिलाएं महिलाएं जो है उनको पढ़े लिखे होने चाहिए, उससे जनसंख्या। तो क्या कहना चाह रहे हैं, क्या यह बयान उनको शोभा देता है?
अगर ऐसा उन्होंने बोला है तो बेहद असंसदीय है, और एक सर्वोच्च पद पर बैठे हुए व्यक्ति का अशोभनीय आचरण माना जाएगा। मैंने देखा नहीं है जिस बात को आपने कहा। अगर जिस तरह से उन्होंने, आप कह रहे हैं कि ऐसा उन्होंने कहा,
नहीं, सभी लोग, वीडियो वायरल है इसका।
इस उम्र, इस जिस उम्र के वो पड़ाव पर हैं, बेहद अशोभनीय बात उन्होंने बोला है और असंसदीय भी बोला है। हम लोगों की अपेक्षा है, अपेक्षा रहती है शीर्ष पद पर जो संवैधानिक पदों पे, जो शीर्ष पदों पे बैठे हैं, कि अपने किसी भी भाषण में और बातों में इन मर्यादाओं का निश्चित तौर पर ख्याल रखेंगे, जिससे समाज के भीतर यह न खराब धारणा जाए कि वह बलगर है।
विपक्ष कह रहे हैं कि उम्र हो गया है, अब वह मुख्यमंत्री के लायक नहीं, उनको पद छोड़ देना चाहिए।
जिन जो विपक्ष की बात आप कर रहे हैं वो सत्रह साल से Nitish Kumar जी को कंधे पर लेकर के बिहार घूमे हैं। यह आरोप तो उन पर है कि उनमें जब ये मेरिट नहीं था तो सत्रह साल लेके घूम कैसे रहे थे लोग। हमारा तो आज भी भाजपा पे बहुत बड़ा सवाल है कि कर क्या कर रहे थे सत्रह साल एक आदमी को जिसको नाकाबिल आज मानते हैं। क्या सत्ता के हिस्सेदारी और बंटवारे से अलग हो जाने से उनकी कुंठा यह बात बोल रही है? ये कुंठित लोगों का बयान है। भारतीय जनता पार्टी को तो पहले ही सोचना चाहिए था किसको लेकर के घूमते हैं बिहार में।
सर, अंतिम सवाल है, आपके पिताजी प्रदेश के अध्यक्ष हैं जगदानंद बाबू, उन्होंने अयोध्या में ही राम है उसको नकारा है। उन्होंने कहा है कि सबरी की कुटिया में राम है। क्या कहना चाह रहे होंगे, सबरी की कुटिया में राम का अभी भी निवास है?
हम लोगों की मान्यता है कि राम हर जन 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 में बसने वाले, हर दिल में बसने वाले राम। भारत का सनातन कहता है कि मेरा ईश्वर अजन्मा है, हम एक ईश्वरवादी हैं, हम एक ईश्वर में विश्वास रखने वाले। भगवान राम सब जगह विराजमान है, घट घट में, कण कण में विराजमान है। आप जहाँ महसूस करेंगे वहीं भगवान राम विराजमान है। किसी किसी बिल्डिंगों में, किसी स्थलों पे आप उनको अगर कैद करना चाहते हैं तो यह भारतीय लोक संस्कृति के प्रतिकूल विषय है। आप जहाँ से चाहें भगवान राम को याद कर लीजिए।
तो साफ तौर पे देख रहे थे कि राष्ट्रीय जनता दल के नेता विधायक Sudhakar Singh ने बेबाकी से जवाब दिया है। उन्होंने साफ कहा है कि Upendra Kushwaha का बयान उतना ज़्यादा यह सीरियस नहीं लेते हैं, वो मुखौटा है। और Nitish Kumar जो कि इस तरह का बयान देते हैं उसके बारे में इनकी जानकारी नहीं है और अगर वह ऐसा बोलते हैं तो यह शोभा नहीं देता है। patna से पंजाब केसरी टीवी के लिए संजीव की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।